कि पास्चात्य काव्य सिधांत या फिर पास्चात्य काव्य शास्तर के अंतर के ताज हम by टी की परंपरा की वड़्ार्णा और व्यक्तिक प्रतिभा है यह जो सिधांत है इस पर चछनकरेंगे इस इसको समझने का प्रयाश करेंगि यूं। ती एस इलियट की परंपरा की अधारना और वयक्तिक प्रतिभा और कुछ किताबों में यहां लिखा हुआ भी मिलता है ती एस इलियट की परंपरा की अधारना और वयक्तिक प्रग्या या फिर व्यक्तिगत प्रतिभा या व्यक्तिगत प्रग्या इसको इंग्लिस में बोलत इन बिंदों के अधार पर परिच्छा में आप इसका उत्ता लिख सकते हैं सबसे पहले लिखना है आपको प्रस्तावना प्रस्तावना में आपको हमेशा जिस लेखक या कवी के विशे में उसके जीवन के विशय में उसके पुछ रठना के विशय में लिखना जरूरी होता है और सिध्धान जिस अधारणा पर आप बात करें इसकी थोड़ी बहुक्त जानकारी देनी होती है इसके बाद हम देखेंगे परमपरा के अधारणा और अन्य आयाम क्या क्या इसकी विशेष्टाएं है क्या यह अधारणा क्या है यह concept क्या है परंपरा और वैक्तिक प्रतिभा परंपरा मतलब tradition और वैक्तिक प्रतिभा मतलब किसी व्यक्तिकी स्वयम की प्रतिभा व्यक्तिगत प्रतिभा में और परंपरा में क्या संबंद होता है या सकता है और उस रचनाकार का उसके पुर्ववर्ति जो रचनाकार है कृतिकार है जापर यह लोग खा गया कभी है उनके साथ कैसे हम तुलना कर सकते हैं और अंत में पूप सहार का नाम यहां पर 1888 है गलत लिखा गया है आधनिक काल के पाश्चात समिख्छकों में टी-स इलियड का नाम अत्यनतमातपुर्णा है इनका जीवन काल है 1888 से लेकर 1965 इनका जन्म सेंट लुई अमेरिका में हुआ किन्तों शिक्षा पैरिस और लंदन में हुई बाद में लंदन में बस गए वे 20-वी सदी के महान कवियों और आलोचकों में गिने जाते हैं बहुती प्रसिद्ध बहुती महान व्यक्तित हुए हैं इन्हें 1940 से में साहित्य का नोबल पुरुसकार भी प्राप्ट हुआ तो कितने महान कवी हैं लेखक हैं आलोचक हैं आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं इल्यट की सरवादिक प्रसिद्ध रचना ट्रडिशन एंड इंडिविज्वल टेलेंट हैं जिसमें साहित्य की आधार भूत एवं मौलिक समस्याओं पर प्रभावी धान से विचार किया गया है इसका ही हम अध्यान करने वाले हैं हम इनकी अत्यांत प्रसिद्ध रचना या पिर का सकते हैं कि अत्यांत प्रसिद्ध निबंद हैं और इस पर इन्होंने साहित्य की आधार भूत आधार भूत मतलब बैसी एवं मौलिक समस्याओं पर प्रभावी धान से विचार किया गया है कि साहित्य का निर्माण कैसे होता है और किन-किन समस्याओं का सामना करना पड़ता है आलोजना के शेत्र में उनके अत्यांत महत्वण निबंद इस प्रकार है इन्होंने बहुत हैं महत्वण निबंद लिखे हैं आलोजना के शेत्र में जो इनके प्रसिद्ध निबंद है वे हैं, Tradition and Individual Talent, परंपरायम वैक्तिक प्रतिभा जिसका आप आप यद्धियन करेंगे, Poetry and Drama, The Function of Criticism, The English Metaphysical Poets, The Frontiers of Criticism, तो यह इनके प्रसिद्धे नहीं बन्द है, इनका उलेख आपको अपने उत्तर में अवाश्य करना है, वे अंग्रेजी कविता के महत पूर्ण आदरिक कवि हैं, इलियट अंग्रेजी सचंदतावादी कवि और आलोचक, वर्ट्वर्थ, एम कॉल्रीट की काय संबंधी स्थापनाओं, सथापनाओं मतलब सिध्धान्तों और धार्णाओं के विरुध, अर्थात सचंदतावाद विरुधी स्थापनाओं के लिए जाने जाते हैं। मतलब ती असीलेट मुख्ः रूपसे जो रोमां्टिक पोईड्स हुए हैं जो的 except विलियम वा्त्तह हैसा है और कॉल रीज हैं एक शैली है क्ईट सैंड़ीर में कोई कीड जिसे हम हींडी में सच्छन्दधावाध काते हैं इसके विरुद्धहिये 2 लेकर आये क्योंकि जो romantic कवीता है सवचंदतावादी कवी है उसमें कभी को अत्यधीक महत्त दे दिया गया था कभी के व्यक्तित को अत्यधीक महत्त दे दिया गया था और परंप्राओं की उसमें कोई भूमिका नहीं थी मतलब कभी जो था समाच से कट गया था उसके जो personal feelings और emotions होते थे जो उसकी व्यक्तिक या निजी अनभूतियां होती थी उसे ही सवचंदतावाद के माध्यम से व्यक्त किया गया है तो romantic जो कभी थे जो सवचंदतावादी जो कभी थे William Wordsworth, Paul Reed, Shelley, Kids, Tennyson ये जो romantic कभी हैं ये romantic critic हैं आलोचक हैं उसमें क्या होता था सवचंदतावाद में क्यों व्यक्ति अथ्वा कभी की निजी अनभूतियों को कभी के व्यक्तित्त को ही सरवाधिक मात्व दिया जाता था और परंप्राओं का या फिर समाच से उसका कोई सरोकार नह इलियट ने अंग्रेजी कविता एवं आलोचना में आधुनीकता का पत्प्रतर्शन किया तता अंग्रेजी आलोचना की स्थापनाओं के विरुद्ध नहीं मानेता हैं प्रस्तूत की पहले से जो चली आ रही थी जो अधानाएं थी जो सिध्धान थे उनके विरुद्ध इन्होंने अपने मौलिक सिध्धान लेकर आये अपनी मौलिक अधानाएं लेकर आया तो यह आधुनीक थे अत्यन्त इसकी अत्रिक उन्होंने अंग्रेजी के महान रचनाकारों शेक्स किुझा, इनकी प्रमुकिस्थापना आंए प्रमुक्सिधान्त हैं, परंपरा की आउधाना आतिवा परंपरा का लिख दोसेखना है आपको परंपरा कीसी उत्तर को लिखना है जाए आपकी परिच्छा में परंपरा की अधाना परंपरा का सिध्धान पूछा जाता है या फिर आपको पूछा जाता है परंपरा और वैक्तिक प्रतिभा या परंपरा अथवा वैक्तिक प्रग्या तब भी आपको इसी उत्तर को लिखना है अब परमपरा के वधाना और आन्यायाब देखते हैं क्या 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 बाते हैं T.S.E.L.E.D. ने परमपरा को आदुनीगता के संदर में रख कर देखा और उसका मुल्यांकन किया मतलब उन्हों ने यह बताया कि परंपरा किस प्रकार आधुनिक्ता से जूड़ी हुए है और परंपरा का मुल्यांकन हम आधुनिक विचारधारा के आधार पर भी कर सकते हैं टी एस इलट की परंपरा के अधारणा को जाने से पहले परंपरा के समाने अर्थ को समस्ते हैं चलिए सबसे पहले हम समस्ते हैं कि परंपरा का अर्थ क्या होता है ती ही शब्द होते हैं परंपरा, प्रथा और उड़ी ये लगवग मिलते जूते शब्द होते हैं परंपरा वास्तों में एक समाज शास्त्री पद है, समाज शास्त्र का ये शब्द है, सोस्यलाजी का, समाज रूम से जब हम परंपरा शब्द का उपयोग करते हैं, तब हमारा आशय यह होता है, कि अतीज से चली आ रही प्रथाएं, रीती रिवाज, किन्तु किसी भी परंपरा से हमारा अतात्पर्य रूढियों से नहीं होता, परंपरा से क्या अतात्पर्य होता है, जो हमारी पुरानी प्रथाएं हैं, जो हमारे पुराने रीती रिवाज हैं, उनसे ही मिलकर हमारी परंपरा बनती है, लेकिन परंपरा रूढियों से अलग होती है, रूढि के शौके सा정 सती होना पड़ता था यह का रूधी बन गई था रूडी होती है नकारातमक और परमप्रा होती है सखार्तमक यह आप ध्यान बे रखे चैनलं रूडीबं गई थी सती-प्र इसलके धीरे धीरे अरूड़ी बन गये थी तो यह रूड़ी होती है नकारात्मक जो प्रथा नकारात्मक हो जाती है तो अरूड़ी बन जाती है और दिरे दिरे वह समापत भी हो जाती है और जो प्रथा सकारात्मक होती है वह परंपरा बन जाती है परंपरा गतिशील होती है जीवन्त होती है और कभी समाक नहीं होती, तो परंपरा सकारात्मक शब्द है, अरूडी जो है नकारात्मक शब्द है, किसी भी अर्थ में परंपरा से हमारा तात्पर अरूडियों से नहीं होता है, हमारा अर्थ होता है, कि लंबे समय से, परंपरा से हमारा तात्पर होता है, कि लंबे समय से के 1000 पर समझेंगे भारती समाज शास्त्री स्यामा चरण गुबे नाम के एक प्रसिद समाज शास्त्री हुए हैं उनका कहाना है परंपरा संस्क्रीती का भाब हाग है जिसमें भूत काल से वर्तमान और तवर्तमान से भाविश्य तक दिरंतरता बनी रहती है मतलब परंपरा संस्क्रीती का भाहिसा है जिसकी जड़े भूत काल में होती है और जो वर्तमान समय में फलता फूलता है और यह भाविश्य तक आके भी जारी रहता है मतलब परंप्रा की जो जड़े हैं बूत काल में होती है वर्तमान में उसका तना होता है और फूल पत्ते जो होते हैं उसके बाविश्य तक फैले रहते हैं तो यह होती है परंप्रा अर्थात परंप्रा वह नदी है जो अपने उद्गम से निकलती है और दिरंतर प्रवाह मा कर नहीं रहती है परम्परा कभी समाब नहीं होती है इसे ही रंतरतर में जुड़ती ह пожक्षित है और आतीद प्रतमान दोनों से जुड़ी रहती है ऑर भाविसी tab भी जारी रहती है इसका एक पक्षिया भी है कि परंपरा करना तो रूड़ी रूड़ी मतलब होता है नकारात्मक प्रथा कहा जा सकता है और नहीं उसे वर्तमान से अलग या प्रिथक माना जा सकता है हमें अपने पुर्खों से पुरोजों से जो परंपरा है प्राप्त और जैसे वर्तमान को अतीत से अलग नहीं किया जा सकता वैसे परंपरा को वर्तमान से अलग नहीं किया जा सकता इसी बात को T.S.E.L.E.D. ने समझाते हुए कहा कि परंपरा का उद्देश अत्यन्स ब्यापक होता है महान होता है, परंपरा का जो लक्ष होता है, जो उद्देश होता है, बहुत ही महान होता है, इसमें सबसे पहले इतिहास बहुत सामिल होता है, और इतिहास बहुत में एक ब्रिष्टी नहींत रहती है, जो ना केवल अतीत के अतितत्त की अपी तो उसकी वर्तमानता की भी पक होता है और परंपरा में इतिहास बहुत शामिल होता है इतिहास बहुत मतलब हमको अपने इतिहास का ना के वाल ग्यान होना चाहिए बलकि उस पर गर्व भी होना चाहिए इसलिए हमारा वरतमान जो है अपने इतिहास बहुत से अपने इतिहास से प्रभावित होता है जैसे सिंदुगाट यसे बैता है में खुदाई निरंतर चल रही है अभी नईनी चीजें मिल रही है तो समय समय पर क्या है हमको अपने इतिहास को भी बदलना पड़ता है वर्तमान के हिसाब से ठीक है तीजिए से डायनासौर है डायनासौर के बारे में नहीं रिसर्च हो र छेकring कर अभी नचाहरा इतिहास बहुत के काम परंपरा के विखिजी अवह एक निश्च्च्च उद्देश होता है यह माँदि परंपरा है अभारती परमपरा है और भारती परमपरा ऐसी है जैसे कोई कनाड़ा में रहने वाला सीख परिवार है या फिर अमेरिगा में रहने वाला सीख परिवार है वो भी भारती परमपराओं से डुड़ा हुआ है अपने धर्म और अपनी परमपराओं का निर्वन करते हैं विदेशों में जैसे जो हमारे बिहार में रहने वाले लोग हैं उत्तर प्रदेश में रहने वाले लोग हैं वो चाहे विश्व के किसी भी हिस्से में रहें वेच्छट पुजा पुरी उससे करते हैं पुरी धार्मी कास्ता और विश्वास के साथ करते हैं जैसे गुजरात पे रहने वाले जो गर्बा नवरात्री के समय गर्बा का रित्य करते हैं तो चाहिए दुनिया के किसे भी हिस्ते में रहें वो गर्बा करेंगे नवरात्री के समय में तो यह सारी हमारी परंपराएं जो निरंतर विक्सित होते रहती हैं यह इतिहास बहुत से जोड़ी होती है और जब इतिहास बहुत का देन क्या जाता है तब न केवल इतिहास के एतिहासिक घटना करम अर्थात अतित्तों की चर्चा होती है अब ही तो उसकी वर्तमानता की भी चर्चा होती है परंपरा का संबन्द इतिहास बहुत से होता है और आतीद का हमारी तिहास का वर्तमान स्वा में कितना महत्व है हुआ वर्तमान से किस तरह से जुड़ा हुआ है परंपरा के संदर में TS-ILEED की महनेताओं के कई आया हमें कई रूप हैं जिसमें पुराने और नए रचनाकारों का तुलनात्मक अधियन साहित्यकारों का मुल्यांकन तथा व्यक्तिक प्रतिभाव व्यक्तिक प्रतिभाव व्यक्तिक प्रग्या या व्यक्तिकत प्रग्या सब एकी चीज़ है कि विभीन पक्षों का विस्देशन शामिल है इस अंदर में आगे विस्दित उल्लेक किया जाएगा मैं बता चुका हूँ कि इसी उत्तर को आप लिखना है तो जब परंपरा की बात करते हैं तो उसमें कई चीज़ों को शामिल करते हैं पहला है नए रचनाकारों पुराने रचनाकारों का तुल्नात्मकत देन जैसे वालमिकी की रमायर और उनके तुलसिदार जी की रामचरिद्मानस चाहे राम की शक्ति पुजा दिराला जी की इन सब का तुल्नात्मकत देन करना फिर तता वयक्तिक प्रतिभा वयक्तिक प्रत प्रतिभा भी कहा जाता है कि विभिन पक्षों का विस्तिवाण शामिल है तो परंपरा के अंतरगत परंपरा के अधाना के अंतरगत इन सारी चीजहों को हमको शामिल करना है आगे हम इसका विस्तिरत अध्यन करेंगे अब हम देखते हैं कि परंपरा और वैक्तिक प्रतिभा या परंपरा और व्यक्तिक प्रज्यार है। होती है युद्धिध्य प्रतिभ्या होती है उसका क्या मथ्व है क्राम्परा व्यक्तिक प्रतिभ्या नामा की यहलेक तीन खंडों में विभारित है पहले भाग में परंपरा की व्याख्या की गय로 क्यों दोसरे आलोचना में क्या है कई बार कोई पुर्वाग्रा से ग्रस्त हुजाता है तो वह नकारात्मा प्रूप से आलोचना कर देता है। जो सही है वो सही है जो गलत है वो गलत है तता समयदान सिल प्रसंसा मतलब जो लेखक या कवी है उसके प्रती समयदान सिल रहकर उसकी प्रसंसा करना। तीसरा हिस्सा सारांस के रूप में प्रस्तुत है जो अत्यांतो संचीब थै और कवी और कविता के सरोकारों का सुत्रात्मा कवी वेचन करता है। तो यह तीन भागों में यह लेख बटा हुआ है जो आकरी भाग है वह यह बताता है कवी और कवीता का क्या संबन होता है आपस में। परंपरा और वैक्तिक प्रतिभाह नामक लेक इतना चट्चित रहा कि उसे हिंदी आलोचना में परंपरा के संदर में प्राया मापदर्ण या प्रतिमान माना जाता है मतलब हिंदी आलोचना में जब हम परंपरा की बात करते हैं परंपरा के बारे में जब हम वर्णन करते हैं उन लेक करते हैं तो इनका जो लेक है परंपरा और वैक्तिक प्रतिभाह इसको ही ध्यान में राकर हम परंपरा का वर्णन करते हैं उसका ध्यान करते हैं मतलब यह एक प्रतिमान बन चुका है अगय का चर्चित निबन्ध रूढ़ी और मौलिक्ता दिखाता है रूढ़ी और मौलिक्ता तु कि आस सिलियट के इस निबन्ध परंपरा और व्यक्तिक प्रतिभासेना के वाल इस पर स्ष्छ रूप से प्रभावित है बल्कि उससे उसका मतब भावों का अनुवाद तो जो हमरे अग्ये हैं इन्होंने एक लेक लिखा था निबन रूडी और मॉनित्ता यह इसी से प्रभावित है ट्रेडिशन एंडिविजियल टेलेंट से टीएस इस प्रकार यह इस पॉस्ट रहाता है कि इलिएट का यह लेक ना कि वाल साहितिक विमर्स में अत्यधिक चर्चित है अपी तो पास्चाति कावेचिंतन में इलिएट के योगदान का एक महत्यपून आधार भी है मतब ट्रेडिशन एंडिविजियल टेलेंट नाम का यह जो लेक है यह अत्यंत प्रसीद है तो ना कि वाल साहितिक विमर्स साहितिक चर्चा का केंद्र रहा है बलकि पास्चाति कावेचिंतन में इसका महत्यपून आधार भी है मतब सरवातिक महत्यपून योगदान है यह लेक है इनको नोबल पुरसकार मिलाया बहुत ही विद्वान बेक्ति है जैसा कि प्राया साहितिक विमर्स यह अलचनात्मक मुल्यांकन में ह तब यह प्रविती देखि जाती हो परसंगिक सिद्धन करना हो और उसे कमतर्मेश ठीकस्तर होता है उसे प्रमपरवादी सिद्ध करें मतब वर्तमान आलोचना में यह अलोचक किि स्यकर यहर किसी रसनाकार या लेखण को वर्तमान समय में महत्त प्रदान नहीं करना चाहता है या उसकी निंदा करना चाहता है तब वक्ता देता है कि यह तो बहुत परमपरिक है परमपरिक मतब रूढ़ी के इस तर पर चल या तो यह परमपरिक कभी है परमपरिक लिखा गए परमपरिक व्यक्ति है तो उसके महत्त को कम कर देते है अंग्रोजी आलोचना की इसी प्रवित्ति को इसपस्ट करते हुए इलियट काते हैं कि प्राया हम यह कहते हैं कि कि किसी के यहाँ परंपरा का भाव देखा गया है मतलब इनके यहाँ परंपरा ही नहीं है मतलब यह परंपरा से जुड़े हुए नहीं है हम यह नहीं कह सकते कि किसी रचनाकार में कोई विशेस परंपरा दिखाई देती है या कोई भी परंपरा पाई जाती है हम नहीं कह सकते कि यह परंपरा इस समय ही पाई जाती है मतलब प्रत्य एक देश का लवा परिस्थिती में ना तो कोई परंप्रा कभी पुरी तरह से समाप्त होती है ना ही पुरी तरह से परंप्राओं का पालन भी गया जाता है कभी-कभी यह कहा जाता है कि कोई परंपरीक है या थो अत्यधीक परंपरीक है ऐसा इसलिए होता है कि किसी को परंपरी कहना एक निंदा परक्टिपणी होती है मतलब वर्तमान नालोचना में उसमें क्या प्रवित्ती थी अंग्रेजी अलोचना में समकाले नालोचना में या प्रवित्ती थी का ड्याता था यह लेखक परंपरी कहने यह कभी परंपरिक है तो यह एक निंदा परक टिपणी होती है वास्ता में परंपरा कभी पुरी तरह से समाप्त नहीं होती है किसी रूप में किसी हर लेखा को कभी में परंपरा हमेशा विद्यमान रहती है क्योंकि हम समाज के हिस्से कोई भी लेखा के कभी क्या होता है समा आहिं परसंगिक नहीं प đã उप्योंग और मूलिवान बन जाती हैं तो कुछ है ऐसे होते हैं जब कि यह कई कई अलेखक्अ परॉघ कि नेसे निधरन करते हैं तो मानना यहा जह पार तो निरा रध्य तो ऐसे परहूर पोरी तरह से इत्यक्षा. कि जब हम परंपरा का आद्धियन करते हैं तब हमको पता चलता है कि पर हम ठांसें और हमें क्यूं पुस्तक पुरते समय जो अनभूती होती है उसके व्यक्त करने के लिए हमारा मस्तिस एक आलोचनात्माक विवैक से काम करता है मतलब किसी भी कृति को पढ़ते समय है या तो हमको आनंद का अनभा होता है या फिर हमको ऐसा मासूस होता है कि इसमें कुछ कमी रही देखा किया कभी ने सही डांग से इसको लिखा नहीं तो मतलब हम उसकी आलोचना करना चालू कर देते हैं जया से हमारे सुमितरनन पंधा इनको प्रकृति के चितेरे कभी कहा जाता है तो किस तरह से उन्होंने लिखा हुआ, तो हमके व्यक्तिकत विश्यस्ताओं को ध्यान में रखते हैं, जैसे निराला को पड़ते हैं तो वह बहुत ही करांतिकारी कभी हूं, विश्यस्ताओं को ध्यान में रखते हैं, व्यक्तित्तों को ध्यान में रखते हैं, हम कहा सकते है तब हम कभी की व्यक्तिकत प्रतिभा की बात करते हैं, लेकिन कभी की व्यक्तिकत प्रतिभा कैसे पता चलेगी, तो कभी की व्यक्तिकत प्रतिभा का मुल्यांकन हम, उनके पहले जो कभी हुए हैं, उनसे तुलना करके ही कर सकते हैं, मतलब तुलना बहुत ज़री है, जैसे को पूर्वारति जो उसी पर उन्हों लिखा हुआ है तब हम उस कवी का या क Speech कैरने के लिए पूर्वारति कविएं के साद उसकि फुलसा आश्यक है इसी से हम उसकी व्यक्ति प्रतिभा का पता लगा सकते हैं इलियट मानते हैं कि परंपरा का वहरूप जो अपनी पिछली पिडिता की सीमित्रती रहता है तो इस प्रकार की परंपरा को महत्व नहीं देना चाहिए वैलकि उसे हतोतसाहित किया जाना चाहिए परंपरा का व्यापक महत्व होता है परंपरा के तत्तों को आसानी से नहीं पाया जा सकता अपितु इसके मुल्य को ग्रहन करने के लिए कठीन परिश्रम की आश्यक्ता होती है मतब परंपरा से हमें बहुत सारी चीज़ें मिल जाती है लेकिन परंपरा को पुरी तरह से धारण करने के लिए ग्रहन करने के लिए हमारे अंदर इतिहास बहुत होना चाहिए हमारे इतिहास की समझ होने चाहिए अपने इतिहास और अतीत के प्रती हमारे मन में गर्व की अन्भूती होनी चाहिए तब ही हम उसको अरजित कर सकते हैं परंपरा को समझने के लिए जाना होगा कि परंपरा में सबसे पहले इतिहास बहुत नहीं होता है जैसे मैं बता चुका हूँ अलियट के ऐसा मानने का अर्थिया है कि कवी निश्चा ही अपने पूर्वर्वर्थी कव्यों को ध्यान में रखते हैं मतलब जैसे निराला ने राम की शक्ति पुजा लिखी तो यह बंगला भासा में लिखी जो रामार्ण है उस पर अधारित है क्रितिवास रामार पर अध इतिहास की समझ और इस्टोरिकल सेंस क्या है तो यह हैं इतिहास बहुत महानेता पर निर्भड करता है मतलब हमारा अतीद बहुत ही महान है बहुत ही महत्तपूर्ण है और वर्तमान में वी उसका कूचंस विद्यमान है यह इतिहास बहुत ही कभी को अपनी परंपरा से जोडता है इसमें कभी अपनी पिड़ी यह नहीं अपी तो अपनी पुरी परंपरा को ध्यान में रखता है यह इतिहास बहुत ही लेखा क्या रचनाकार को परंपरी पनाता है तो कोई कभी यह लेखा को हम महान कप कहेंगे ज यह वह अपनी परंपराओं से भी उतना ही जुड़ा होता है जितना कि वह अपने वर्तमान से जुड़ा होता है मतलब उसमें इतिहास बहुत होता है इतिहास ही समझ होती है परंपराओं का ग्यान होता है और उन परंपराओं को वह अपने वर्तमान के साथ भी जोड़कर चल चाहे उसमें कितनी भी व्यक्तिकत प्रतिभा विद्यमानों। तो यह से रेट यह काना चाहते हैं। परंपरा का अभिप्राय अंधानुकरण नहीं है। आंक मून कर किसी का पालन करना, किसी के बताय रास्ते पर चलना या परंपरा नहीं है। तो आमको पता है कि यह सही नहीं है तो देरे-देरे क्या है उसको ग्रहन करना उप्युक्त नहीं लगा लोगों को तो उसकी तुल्णा में नवीन विचार धार आई विद्वा विवा को प्रोसान दिया गया विद्वाओं की स्थिदि में सुधार हुई और आप तो तलाग हो रहे हैं दूसी और विद्वा शादी कर रहे हैं तो समाज में है नवीनटा का बलंबाला यह की है आगे अंको को व्लकि नवीन दोड़ा को हम कोई स्थान देना है परंपरा की यह उदाणा इल्यट ने प्रस्तावित की कि न भारती परिदिर्श में भी परंपरा कोई जडगत वस्तु नहीं है जडगत वस्तु मतलब रिद प्राए तो परंपरा की यह उदाणा टीयविर्ड ने जरूर दिया आ वेस्टरन क्रिडीसिजम का जन्म हमसे पहल अचार 41 17 भी परंपरा को गतिसील और जीवन परक्रिया है उनके अनुसार परंपरा का शर्दार्ध है एक का दूसरे को दूसरे का तीसरे को दिया जाने वाला क्रम मतलब हमारे पुरोजों से परंपरा हमको विरासत में मिली और हमने अपने बच्चों को परंपरा को उनके आगे मतलब उने बच्चों तक इस्थानांत्रित कर दिया परंपरा हमें अपने पूरोज़ों से मिली और हमने उसे अपने बच्चों में इस्थानांत्रित कर दिया हस्तांत्रित कर दिया तो परंपरा जीवन्द प्रक्रिया है जो अपने परवेश के संग परंपरा रूढ़ी दोनों अलग अलग चीज़ें हैं परंपरा जहां सकारात्मक है रूढ़ी वहीं पर नकारात्मक है कि परंपरा एक सक्री और परक्रिया है इसे प्राचिंता का पर्याय नहीं मना जा सकता है मतुले किसी को परंपरिक कहना मतलों बहुत प्राचिन його अचार पिचार ये ऐसा नहीं कह सकते तो कि परंपरा ये जड़ और निष्कोरी तथ्था भी नहीं है अभी तो इसमें प्रवाह मानता या गतिशीलता भी होती है, प्रवाह मानता या गतिशीलता भी होती है, प्रवाह मानता या गतिशीलता भी होती है, इलियट की प्रवाह मानता भी इससे बिन नहीं है, इलियट कभी ही कहना है, अब प्रवाह के आलोक में, मतलब प्रवाह को knife सकते हैं परम्परा को ध्यान में रखें परम्परा एक सतत प्रकृति है द्रांतर चलने वाली गतिसीन प्रकृति क्रव के गतिसीं तत्रबहें रचनातमक्ता को अभी व्यक्त करता है। इसका कहना है कि कोई बी लेख्ऌक या कवी ही अकला कार अपनी परम्परा से थैसा नहीं रह सकता। वह जो भी है रचना करता है, उसमें उसकी परम्परा की छाया अनिवार रूम सेदिखाई देती है और वो अपनी रचनात्मक्ता के माध्यम से वास्तों में परमप्राओं को ही अभिव्यक्ति प्रदान करता है। इस द्रिश्टि से देखें तो किसी भी रचनाकार या सर्जक को अपने समकालीन परिवेश के अत्रिक्त अपनी परमप्रा और उसके संदर्मों को भी समझना पड़ता है। तो यहां यहां पताए जा रहा है कि किसी कवी या लेखक में कितनी भी प्रतिभाव हो, यदि वह परंपरा से कटा हुआ है तो वह महान कवी या लेखक नहीं बन सकता, इसलिए किसी भी रचनाकार या सर्जा को ना केवल अपने वर्तमान समय में, वर्तमान समय में जो चलने वाली समकालिन प्रवित्या हैं साहितिक प्रवित्या हैं समकालिन परिवेश है ना केवल उसको समझना होता है बलकि उसके अपने पुरानी परंपराओं को भी समझना पड़ता है परंपरा के संदर्मों को समझना पड़ता है कविया कलाकार अपनी रचनात्मक निर्मिती ना के वाल उस परंपरा बोध या इतिहास बोध से जूटकर करता है अपिति उसका मुल्यांकान भी परंपरा के आलोग में परंपरा के संदर्ब में ही किया जाता है मतलब कोई भी कभी या लेखक किसी रचना का निर्माब या फिस रिजन सिल कोई क्वी जीजका स्रीजन या फिस रचना तब ही कर सकता है जब वो अपनी परमपरा से दुड़ा हो उसमें परमपरा बोध만 हो परमपरा का ग्यान हो इतिहास बोद हो मतलब इतिहास का ग्यान हो और उसका मुल्यांकन भी परंपरा को ध्यान में रखते हुए और परंपरा के संदर में ही किसी कभी का मुल्यांकन किया जाता है यह संदर्व कैसा होगा किस रिफ्रेंस के अधार पर उसका मुल्यांकन होगा मुल्यांकन का अधार क्या हो मुल्यांकन के प्रतिमान प्रतिमान मतलब माने क्या इस्टेंडर्ड क्या होगी इन सबी बातों का उत्तर तो तभी मिल पाएगा जब हम वर्तमान पिड़ी के साथ ही नहीं पुरानी पिड़ी बल्कि अतीत के कवियों अर्थात पारंपरिक कवियों के साथ विवेज चेकृति का तुलनात्मक अध्यान करेंगे तो हम किसी कवी ये लेखक की रचना की स्रिष्ठता का मुल्यांकन या फिर उसकृति का मुल्यांकन कैसे कर पाएंगे एक तो उसके जो समकालीन कवें जो प्रगार के सबजेट या विशायवस्ते कज़ेंगे, उसके साहिगा जब उसका तुलनात्म करें तब ही हमें पता चलीगा कि या इस कविता का श्टेंडर क्या भी इसका कवी कितने हैं जलतों कि यदी किसी कवी का मुल्यांकन किया रहे हैं quello अतीत के साथ रचनात्मक की जाना था रिखनलतग यहां पर बता हैं कि यह कई कवी का मुल्यांकन करने के लिए पुराने जो कवी हुए हैं जो उसी प्रकार के सब्जेक्टे में जिनोंने लिखा है उनके साथ उसका तुलना करना आउस्यक है परंपरा का महां तो बता रहे हैं टीय सिलियट ने अपने ढंग से इस बात को समझाया है उनके शब्दों में कोई भी कवी या किसी भी कला का कोई भी कलाकार अकेले अपने इस तरपर सार्थक नहीं होता उसकी महत्ता और उसकी प्रशंचा मृत कवी और कलाकारों के साथ उसके समंदों के आधार पर निर्धारित होती है मतब केवला आप एक ही कवी को पढ़ रहे हैं एक ही लिखा को पढ़ रहे हैं और उसका मुल्यांकन कर रहे हैं तो मुल्यांकन संभाव नहीं है यदि आप उसका मुल्यांकन करना चाहते हैं किसी कला करके या किसी कवी का मुल्यांकन करना चाह रहे हैं तो उसकी तुलना जो पुराने जो कभी हुए हैं, जो मृत हैं, जो मृत कभी और कला का रहे हैं, उनकी रचनाओं के साथ, उनकी कला के साथ उसका तुलना करना पड़ेगा, तब ही हम उसका मुल्यांकन कर सकते हैं। आप उसका अकले मिलांकन नहीं कर सकते आप उसको जैसे आप दुकान में कोई समान खरिदने का है कोई आपने कुछ प्रोडुक्त का डिमाब्ड कई कभए वह एक ही है सोगे इत्ब हैं अपको किसको लेना है , वैसा ही है मतलब मुल्यांकन करने के लिए तुलना आश्यक है ऐसा टिस लटका मनना है आप उसका अकेले मुल्यांकन नहीं कर सकते हैं आपको इस कम्रित कवियों के साथ समानता रसमानता दोनों इस तरों पर अधियन करना पड़ेगा यहां पर यह परंपरा की बात करें पुराने जो कवी हुए हैं जैसे होमर हैं वरजिल हैं हमारे यहां जैसे रमाण है रामचरित मानस है वालमी की रमाण है वालमी की रमाण ह संस्क्रित का फिर राम चरितमाना सा गया उधी भाषा में उसके बाद फिर राम की शक्ति पूजा है हिंदी में खड़ी बोली में तो इन सब का आपस में पुलना करेंगे तब आप वोपता चले गए तो मेरा विप्राई यह है कि यह एक सौंदर एसी दान थे क्योवल एतिहासी का रोजना नहीं है इसी पगार है जैसे कम रामान है तमील में और कृतिवास रामान है बंगला में बहुत सारे रामान लिखें गए इलियट की इस व्याक्षा के तीन मेरा विप्राई आए कि यह सौंदर एसी दान थे क्योवल एतिहासी का रोजना नहीं है तो इलियट की इस व्याक्षा के तीन मिंदू है तो संशेप में हम का सकते हैं तीन चीनों का उन्होंने मुखी रुसूल लेख किया है कोई भी रचनाकार या कलाकार अपनी परंपरा से अलग हट कर या पुरी तरह प्रिथक होकर रचना नहीं कर सकता तो सोचंदधावादी कभी यही करते थे उनको परंपरा से मतलब नहीं था, अपने पास्ते से या अपने प्रेजेंट के जो लोग हैं समकालिन परिद्री से उसे मतलब नहीं था, उनको अपनी मन की भानों का अव्यक्ति प्रदान करना था, अपने व्यक्तित को या अव्यक करते हैं और किवल एक ही कवी है तो उसका मुल्यांगर नहीं हो सकता जब तक आ प्राचीन यां मृत्त कव्यों या कलाकरों से उसके तुलना नहीं करते तिसरा, किसी कृति या कृतिकार के मुल्यांकन का अधार प्राचीन अर्थात, मृत कवियों, कलाकारों की रचनाओं या कलाकृतियों के तुलनात्मा कर्धियन के अधार परी संभाव है मतब किसी भी कृति या कृतिकार का मुल्यांकन करने के लिए प्राचीन या अमृत कवियों और कलाकारों के साथ उनका तुलनात्मा का पद्धियन करेंगे तब ही आप उसका सहीजन सी मुल्यांकन कर पाएंगे इस प्रक्रिया में दोनों की समानताओं और असमानताओं का विश्लेशन करना आउस्यत है मतब प्राचिन कवियों अकलाकारों के साथ जो हमारे वर्तमान कविया अकलाकार है उन दोनों में क्या समानता है और क्या असमानता है इनका जब हम विशलेशन करेंगे तब हम उसकवी आकलाकार का समुचित धंग से सही रूप से मुल्यांकन कर पाएंगे टीया सिलेट द्वरा प्रतिपादित परंपरा की इस संकल्पना और परंपरा के आलोग में रचनाकार के मुल्यांकन और तुलनात्मा कद्यान को भारती संदर्व में देखें तो एक उदाहरान सरवाधिय को प्रतित होता है अब टीया सिलेट की है जो परंपरा के आधारना है और वैक्तित प्रतिपा की जो अधारना है यदि हम इसको सही डंग से समयना चाहते हैं तो हम कुछ उदाहरान देखते हैं भारती संदर्व में यदि हम हिंदी के सेष्ट कवी तुलसी दास की सुप्रसित रजना रामचरित्मानस के मुल्यांकन की बात करें तुलसिदास की जो रामचरित माना से जो अधी भाषा में लिखे गई है और वालमी की रामायर संस्कित भाषा में लिखे गई है इन दोनों का जब हम अध्यान करेंगे तब ही हमको तुलसिदास का हम सही धंक से मुल्यांकन कर पाएंगे दोनों के तुलनात्म कद्यान के दवरान, दोनों कृतियों के साम ये वैशम, वैशम ये मतलब समानता और असमानता, साम ये मतलब समानता, वैशम ये मतलब असमानता, जब हम दोनों का तुलनात्म कद्यान करेंगे तब हमको क्या पता चलेगा, कि दोनों ये कृतियों में क् उसके द्वारा ही उनका मुल्यांकन संभा हो पाएगा इसविए परकाड जब मैथिली शर्णगुप्तकी रचना साकेत साकेत का मुल्यांकन करेंगे यह रामकथापार अधारी थे साकेत तब हमें राम चरिफ मानस के साथ तुल्ना करके उसका मुल्यांकन करना होगा तो साकेत का जब हम मुल्यांकन करेंगे मतली सरण गुप्त का तब इसकी तुलना हमको करना पड़ेगा रामचरिक मानस के साथ तब हम साकेत का मुल्यांकन कर पाएंगे यही नहीं संभाव हो तो इन तिनों का तुलनात्मक अध्यान करें तब ही परंपरा की इस निरंतरत्त को अज रचना कारएं, passer बें तो पता चलेगा कि कृधी अपनी परंपरा में, क्रिदितनी प्रासंगिक है हम शार्त है, बत बंस परंपरा पर आधारी पिद्ध है, जो कावे यहां विभिन कावे क्रिदियों की तुलना करेंगे आपस में तब ही हमको पता चलेगा कि यह जो हमारी कृति है वर्तमान में जिसको लिखा गया है वह परंपरिक के साम्य वैश्या में समानता और समानता के विसलेशन के परिप्रक्ष में रचनाओं का वास्तिक मुल्यांकन संभाव हो सकीगा इस पकार कहा जा सकता है कि परंपरा के संदर में रचना अपनी सार्थक्ता और गुड़ता सिध्ध करती है मतलब परंपरा को ध्यान में रहकर ही हम किसी क्रिती का समची कुँ लियांकन कर सकते हैं और उसकी शार्थका और उसकी पुरवत्ता का पता लगा सकते हैं कि इसमें कितनी क्वालिटी है हैं अब एक दूसरे उधरानवांट से भी से समझने की कौशिस करते हैं। इक दूसरे उधरानद देखते हैं। हिंदी साहित्य का भक्तिकाल रचनात्मक्ता की द्रिष्टी से अत्यदिक सम्रिद्ध है क्योंकि हिंदी का भक्तिकाल है उसे स्वर्ण युक कह जाता है, परंपरा से उनका गहरा जुड़ाओ है, परंपरा से उसे अलग करके समझना बहुती कठीन है अभी हमने रामकथा के संदर में परंपरा के आलोक में मतब परंपरा को ध्यान में रखतर हमने रामकथा के संदर में रचनाकार के मुल्यांकन और उस परंपरा से जुड़े कवियों तथा कावे-कृतियों के तुलनात्मक अध्यान की चर्चा किये तब परंपरा को ध्यान में रखकर हम राम-कठापरादारे जितनी भी रचना हैं उसके कैसे तुलनागी जा सकती है उसका अध्यान की इसी करम में यदि हम कृष्ण भक्ति कावे की परंपरा और रचनाकारों के तुलनात्मक अध्ययन की बात करें तो कुछ उपिर्त और प्रासंगिक संदर्भों का उल्ले करना और सिव ज्यान करता है अब हमने राम कंथा देखा राम भक्ति कावे अब क्रिश्ण भक्ति कावे में देखते हैं कि हम सूर्दास की रचनाओं का अस्तंदर विर्ण करते हैं जैसा कि आप जानते हैं कि बल्लबाचारे द्वारा प्रतिपादित पुष्टि मार्ग की परंपरा से सूरदास स्रीमत भागवत महापुराण का जाता है का दसम इसकंद है इनकी रचनाओं का जो मूल सुरत क्या है स्रीमत भागवत महापुराण का दसम इसकंद है यहां से प्रभावगराण किया गया है परंतो सूर्दास की कलपना शक्ति उनकी इमेजनेशन और उनकी कावे प्रतिभा उनका इंडिजियल जो टेलेंड था उनमें प्रतिभा थी कावे शैली का वैसिष्ट या भी शिष्टता प्रदर्शित करती है ब्रज भाषा में जब इन्हों ने रजना लिखी जो स्रीमत भागवत महापुरान पुरान जो संस्कृत में इसके अधार पर इन्होंने ब्रज भासा में जब लिखा तो ब्रज ना किवल ब्रज भासा को उचाई तक पहुचाया बलकि कृष्ण भक्ति कावे को भी शिखर तक इन्होंने पहुचाया तो यह उनकी खुदकी प्रतिभा थी जब इनकी व्यक्तिक प्रतिभा और पर प्रवास इसका मुल्यांकन करते समय सोर्दास की रचना शीलता को ध्यान में रखना होगा इनके बीच तुलना करके हम किसी निश्कर तक प्रमोच सकते हैं अध्या सी उपाध्या हरियोद के प्रिप्रवास का मुल्यांकर करना हो उसकी आलुचना करनी हो उसकी महत्तो का प्रतिपादन करना हो तब हमको क्या करना होगा उसकी पुलना सूर्दास के कावे से उसकी पुलना हमको करनी होगी कृष्ण कावे से यह बात सही है कि कृति के मुल्यांकान का या सरवत्तम प्रतिमान माना के इस्टेंडर्ड नहीं हो सकता क्योंकि रचनकार अपने समकालिन परिद्रिष्ट, कावे शली तता कावे भाचा और सरकारों को ध्यान में रखकर रचना करता है अब यहां पर एक छोटी सी बात हमको स यही नहीं वह आपने समकालिन पर्दी से प्रभावित हुए भीना नहीं रह सकता है। गलत है। यह पूरी तरह से ऍहिकार नहीं है। कि वर्तमान समय में जो कभी लिख रहे हैं तो वर्तमान समय है कि कवियों के साथ वर्तमान परिद्रिश्य के साथ उसकी तुला की जाना है। मतलब वह एकांगी द्रिष्टी कोड है, यदि हम किसी कवी का मुल्यांकन करना चाहते हैं, तब हम सिर्फ पुराने कवियों, प्राचीन कवियों के साथ ही, प्राचीन दजनाओं के साथ ही उसकी तुल्ला करें, प्राचीन या वृत कवियों के साथ ही उसकी तुल्ला करें, तो यह एकांगी दिष्टी कोड है, एक तरफ़ा दिष्टी कोड है और ऐसे में शही धन से मुल्यांकन करना संभाव नहीं है, अता यह मांडेता पूर्णता अस्विकार नहीं है, इसके बावजूद भी यह कहाना भी इतना उप्रिप्त एयाम सिकार नहीं होगा, कि परंप्रत था प्राचीन रचना सिल्टा को पूर्णता अस्विकार करके किसी कविया रचना का मुल्यांकन संभाव है, इसके साथ हम यह भी नहीं कह सकते, कि प्राचीन कवियों या प्राचीन रचनाकारों के पूरी तरह से उपेक्षा करते हैं, परंप्रा के पूरी तरह प्राषिन कवियों के साथ वर्दवान के जो कवी हैं जो सम्कालीन कवी हैं ,सम्कालीन रचना हैं उनके साथ दियूस का तुल ना करना और अशक है परव्परा से पूरनता अलग होकर मुल्यांकन संभव नहीं नहीं परवश्क्षा हो हो सकती है और यह भी सही है कि सिर्फ परंपरा ही मुल्यांकन का अधार नहीं हो सकती है मदब ना तो हम केवल परंपरा को ही मुल्यांकन का अधार बना सकते हैं और नहीं परंपरा को कवी का मुल्यांकन करने के लिए परंपरा के अधाना को समझना बहुत आउस्यक है और कवियों और कृतियों के मुल्यांकन के लिए जो परंपरी का रचना सीलता है प्राचिन कवियों के जो रचनाय है वे भी अत्यन्त महत्पुन भुमिका का निर्वाह करती हैं मतलब प्रमपरा है वर किसी कभी कि व्यक्तिक प्रतिभा, व्यक्तिक प्रग्या, इंड़ीज़़् टेलेंट उससे ज्यादा महतरपोड है T.A.C.L.E.T. says that tradition is rather more important than the individual talent of the writer और individual talent of the poet यह उनका कार है संचेप में T.S. इलेट की परंपरा और व्यक्तिक प्रतिभा समंधि मानेताओं को इस प्रकार रखा जा सकता है यह उपसंहार है हम समराइस करेंगे संचेप में बताएंगे कि वास्ता में वो कहना क्या चाहते हैं उपसंहार में हम सारी बातों को संचेप में बताते हैं जो हमने उपर कहा है यूरोपी परंपरा पर विचार करते हुए इलेट ने यसी धान दिया कि प्रत्येक राश्ट और प्रत्येक प्रजाती की अपनी सर्जनात्मा की नहीं आलोचनात्मक मानसिक्ता भी हुआ करती है जो मैं पहले बता चुका हूँ कि प्रत्येक प्रजाति या प्रत्येक रास्ट क्योल स्रीजनी नहीं करता बल्कि आलोचना भी करता है जब हम किसी कृतिक आद्धियन करते हैं तो हमारे दिमाग में सांती सांत आलोचना और समालोचना भी चलती रहती है दूसरा है किसी रजनाकार की महत्त प्रतिष्ठा करते समय मतलब उसका महत्त थाबित करते समय हम प्राया उसकी वयक्तिक विशिष्टताएं व्यक्तिकत विशिष्टताएं वेक्तिकत प्रतिभाग पोच कर दिखाने का प्रियत्त करते हैं उसके पुर्वर्थी कवियों से उसकी भिनता रास्मानता या विश्श्टिता को पाचानने में हमें प्रसन्नाता होती है मतलब जब हम किसी कवी को महान साभित करना चाहते हैं तब हम कभी की रचना के स्ट्रेश्ट ही नहीं सर्वता अवयक्तिक पक्षभी वही होते हैं जिन में उसके पुर्वर्ती रचना कारों का प्रभाव प्रभाव अश्टारी धंसे ब्यक्त हुआ है पर तो जब भी हम किसी कृति का मुल्यांकन करते हैं या किसी कवी का मुल्यांकन करते हैं तब हम पाएंगे कि उसने जिन बातों का उल्ले किया है जिन चीड़ों का उल्ले किया है जिसके उपर उसने लिखा है उसके पुरवर्ती कवी कवी उससे भी बेहता तरीके से वहाँ पर लिख चुके हैं मतब प्राय व्यक्तिक प्रतिभा मतलब टेलेंट परफण विच्छ लिए अलग कार रखियह और मतलब निर्पे श्याँ असंबंद वस्तूर नहीं है कहने का ताथ पर यह है कि व्यक्तिक प्रतिभा मतलब नहीं होती मतलब परफण के व्यक्तिक प्रतिभा जूड़ जाती है, व्यक्तिगत प्रतिभा जूड़ जाती है, तब हमको सरस्रेश्ट ससाहित्य प्राप्त होता है, मास्टरपीस प्राप्त होता है, मतलब जो व्यक्तिगत प्रतिभा है, व्यक्तिक प्रतिभा है, या पिर व्यक्तिक प्रग्या है, वह परंपरा से कोई पूर्ण अधर रूप से कटी हुई निर्पेक्ष मतब उससे कोई संबंद ही रखना और असंबद ऐसी वस्तु नहीं है दोनों का आपस में चोली दामन का संबंद होता है परंपरा से गहरे अर्थों में जुड़कर ही कभी अपनी वैक्तिक सामार्थ्य वैक्तिक प्रतिफा को अधिक प्रभावी रूप से जागर कर सकता है मतब परंपरा से जो कवे जितना गहरे रूप से जुड़ा रहेगा तो उसकी जो सामार्थ्य होगी वैक्तिक प्रतिभा होगी वह उसको अत्यंतर प्रभावी धंग से अभी व्यक्ति प्रदान कर सकता है हिंदी में तुलसिदास और निरला इसके अच्छे उधारण है कि कैसे राम कावे परंपरा से जुड़कर इन कवियों ने राम चरित्मानस और राम की शक्ति पुजा को नूतन कावे तुकर्स में ढाल दिया मतलтесь राम कावे परतिभाद से जूड़कर इन कम्यों वह ने राम के जो चरित रहे रहे रहना और उसके उपड़न ने कावे जो लिखा उसको इन्होंने नहीं उचाईओ तक पहुचा दिया है इन कृतियों में व्यक्तिक प्रतिभा के प्रसपुटन में परंपरा बाधाक ना बनकर सहाक्सिद हुई है मतलब इनमें जो व्यक्तिगत प्रतिभात हो थी चाहे निरादा हो चाहे तुलसी दासों इनमें व्यक्तिगत प्रतिभात हो कूट-कूट कर भारी हुई थी लेकिन जब परंपरा से ये जूड़ गए परंपरा से इने वालमी की रामायर प्राप्त हुई थी उससे जब ये जूड़ गए तब ये परंपरा इनकी प्रतीभा के प्रसपुटन में प्रतीभा की अभिव्यक्ति में बाधक नहीं बलकि सहाक सिद हुई और उन्होंने राम पथा राम कावे को नई उचाईनों तक पहुचा दिया, तीसरा, रचनाकार के लिए परंपरा सांस की तरह सहज, सभाविक अनिवार नरसरगी किया है, मतब किसी कृतिक जब तक मुल्यांकर नहीं होगा, जब तक उसकी आलोचना नहीं होगी, या परंपरा, जब तक वा परं करता रहता है, कुछ भी सोचते, सुनते, पढ़ते समय उसके गुर्ध दोश्यों का असास माना विवेक स्वयम करता चलता है, मतब जब भी हम कोई पढ़ते हैं, लिखते हैं, सुनते हैं, तो उसकी आलोचना सभाविकृप से हमारे दिमाग में होने लगती है, कुछ अच् प्रक्रिया में कभी परंपरा मौन होती है, कभी मुखर, जब कभी अभिवेक्ति प्रदान करता है, कभी कभी हमको उसमें परंपरा के दरसन दिखाई देते हैं, परंपरा के अभिवेक्ति करता है, कभी कभी परंपरा को छुपा भी जाता है, कभी कभी वा दिखती भी नह बगवा राम बार बर पराजीत हो जाते हैं, तो तक्राहट जो संहर्स की मुद्रह में होती है, रचनाकार के साथ एक संहर समान बराबर चलता रहता है, मिdaleम्परा के सापत रचनाकार कभी अगिवार पर्म्परा से सामात होता है और यह प्रक्विया चल ती रहती है और यहा उसके ब् 제대로 क solvent करता लता है परमपरा के प्रदित हर्प ने लगाओं का हर्थ धर्मिटा जीत या अंधानुकरण करना अंधा नुकरण नहीं है परंपरा अंधा नुकरण से मौलिक्ता नाश्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् अर्थवत्ता मतलब अर्थ की संपन्नता कि उसमें कुएं सा अर्थ विद्यमान है परंपरा की व्यापक अर्थवत्ता तो स्रिजन कर्म की नविंता मौलिक्ता में ही प्रतिफलित होती है कि मतलब परंपरा का भ्यापध कर प्रस्पूरित होता है जब परंपरा के द्वारा नवीनता का प्रादुर्भाव रोता है जैसे वालमिक की रामाने या पिदि शर्चिवास रामाने बंगला का उसको कड़कर और उन्दिराणा ने लिखा राम की शक्ति पुज़ा तो इसमें नवीना और मौली को भौना है जिसमें उन्होंने भगवान राम को एक सधान मनुष्य की तरह चित्रित किया है जो पराजित भी होते हैं जो दुखी भी होते हैं हमारे आम आदमी की जो भौना होती हैं वो परंपरा को दाय दाय मतलब होता है जो हमको उत्तरा धिकार से प्राप्त होता है हमको कुरोजों से प्राप्त होता है परंपरा को दाय या विरासत के रुप में प्राप्त नहीं किया जा सकता उसकी प्राप्त के लिए कठोर तब साधना या स्रह मावस्यक है मतलब परंपर परंपरा का ज्यान उत्पन करना पड़ता है तभी हम उसको अर्जित कर सकते हैं उसको ग्रांड कर सकते हैं परंपरा का अरता है इतिहास तियास पर रेके वलागे नहीं है इतिहास बहुत कतात पर रखे वाली है नहीं कि हमको सिर्प क्रोणा लाजिकल ओर्डर में दिन तिती के साथ हमको पता है इतिहास में क्या क्या हुआ का हुआ बलकि हमको यह मालूम होना चाहिए कि यह हमारा इतिहास है और इस इतिहास ने हमारे वर्तमान को इस तरह से प्रुभावित किया है बतलब वह इतिहास जो हमारे वर्तमान से जुड़ा हुआ है वह एतिहास जो हमारी वर्तमान की बुनियाद है वर्तमान की नियु है पर एसेपसंग नाट वनली अब दा पास्ट नेस आए आप इस प्रेजेंस इतिहास बहुत अपनी पिडी के रचना कर्म को ध्यान में रखकर लिखना नहीं है बलकि उसमें हमर वर्जीन से लेकर पूरे युरोप के साहिते के साथ ही अपने देश के समग्र साहिते दोनों का स्तित हुआ करता है अब इतिहास बहुत का तात्पर यह रहें कि सिर्फ प्राचीन बातों आप प्राचीन कभी आप प्राचीन लेका को रचनाकारों का यह अपरीगर रुखसेयं को साहिते प्राफ्त हुआ है और थमान समय में दोनों अध्यान करें और उनकी आपस में गुत रहें और हिंदी में एसे परंपरा को परagशाम्र को जिवन्थ करने का परिशिक्त जा spiderwegin कमें consistent दिखाई दिखाई देता है आईसी परंपरा को गहन अपने पुर्खों, होमर आदी को बोलते पाते हैं, तो हम प्रसाज जी के स्रिजन में अपने वैदिक रिषियों की वाडी की अनुगुज सुनते हैं, जैसे इलियेट हैं उन्होंने अपने कावे में आपने जो पूरक्षी हैं, पुराने जो कभी हैं, होमर, वर्जिल, इत् मुनी तो उनकी वाड़ी को हम उनमे सुन पाते हैं इसलिए उनकी जो लिखने की जो शैली है वा संस्कृत में खड़ी बोलिए यह भी ध्यान देने की बात है कि कभी आलोचक अग्ये को जब टीय सिलियर्ट के निवन ट्रैडिसन एंडी इंडिवियल टेलेंट का अनुवाद रूढ़ी और मॉलिक्ता नाम से करने की प्रेणा मिली तो इस प्रेणा की मूल में अपनी परंपरा की रूढ़ी या बासी पन को जाड़कर मॉलिक्ता को ग्रहार करने की समस्या थी उसे रचनात्म कनभूती के इस तरपर एक जिवन परंपरा के रूप में आत्मसाथ करने की समस्या थी इसलिए जब हीरानन्द सच्चिदनन्द वात्सयायन अग्य जी ने जब ट्रेडिशन एंड इंडिव्यल टेयन का हिंदी में अनुआत करना चाहा किस नाम से रूड़ी और मौनिता के नाम से तुनके सामने सत्व बड़ी समस्या क्या थी कि परंपरा को रूड़ियों से अलग करते हुए जीवन और गतिसी लूप में प्रस्तूप करें जीवन और ग उसे परंपरा के संग्या देना ही संकीत या ठीक समिचिन यह ठीक नहीं है मतब जो उणिया निर इंहि सकते वड़ीशन और सबस्क्रिशन ऑब वरतमान को संपनल और साइर्थक बनाती है तथा भाविश्य के लिए मार्ग प्रसस्त करने का मातबून कारे करती है वास्ता में परंपरा का कारे क्या है? परंपरा का कारे यह है कि हमारे वर्तमान जो परिद्रिस निया है उसमें हमारे पत को अलोकित करे हमें रास्ता दिखाए मतलब हमको जो साहितिक और सांस्कृतिक विरासत जो हमको प्राप्त हुए है परंपरा से उसका मुख्यू देश क्या है कि ये हमारे पत को अलोकित करे सही रास्ता दिखाए और उसके उत्ता मंस को हम ग्रहन कर सकें और उसके आधार पर हम अपने वर्तमान को जीवन और जीवनतर सार्थक और संपन बना सकें और साथ ही भाविसी के लिए भी हमारा पत प्रसस्त करें मार्ग प्रसस्त करें हमें रास्ता दिखाए परंपरा का यहकार है इस दूरी से परंपरा का विष्तार देश और काल बुश Wait Z Ha , कि 10 है अर्वा हर समय मौझूद रहती है विद्यवान रहती है और हमारे जिवन को सार्थक और सफल बनाती है और इसका विष्तार हर देश और हर काल और हर परिस्तितीमें होता है परंप्रा के संदर में विशेश बात या है कि किसी भी कवी या कलाकार की अर्थवत्ता मतलब अर्थक के संपनता केवल अपने आप अकेले पन में नहीं होती इसके सही अर्थवक्ता उसकी प्रशंशा दिवंगत या पुर्वर्थी कवियों कलाकारों के सपिक्षता में ही होती है मतब यह बार बार इन्होंने यही बही बात कही है किसी भी कवी का मुल्यांकन अकेले किसी कवी या कलाकार का मुल्यांकन नहीं कर सकते बलकि किसी भी कवी ये कलाकार का मुल्यांकन करने के लिए हमको उसकी तुलना प्राचीन जो हमारे कवी है उनसे करना आउश्यक होता है जो परंपरा से जो प्राप्त विरासत से जो प्राप्त साहित है उससे जब हम किसी कृती की तुलना करते हैं तब ही हम उसकी मुल्यांकन कर सकते हैं, किसी कलाकार की क्रिती का मुल्यांकन, पुराने जो कलाकार हुए हैं, उनके क्रिती को ध्यान में रख कर ही हम कर सकते हैं। उसका अकलेपन में मुल्यांकन नहीं कह जा सकता साम ये वैशा में मतलब समानता या असमानता के लिए उससे पुर्वर्ती रचनकारों के साथ रख कर देखना आवश्यत है मतलब किसी भी कृतिय रचनकर मुल्यांकन करने के लिए पुराने जो कलाकार्या कभी हुए हैं, उनकी रचना और कृतियों से उसकी तुलना करके ही हम उसका मुल्यांकर कर सकते हैं, इसके पीछे तरफिया है कि जब भी किसी नई कला कृति की रचना होती है, तो उसके साथ पुरोवर्ति सभी कृतियों को थोड़ा बहुत तालमिल बठाना आनिवार हो जाता है, आपने देखा हुए कई फिल्में बनती हैं, जैसे कोई फिल्मों बनी देवदास, अब शारुकान की देवदास है, उसके बाद हम देखेंगे दिलिव कुमार की देवदास है, उसके बाद कई और देवदास फिल्मों बनी हुए हैं बांगल नवीन कृति के आपिर भाव के पुरवे दिमान कृतियों के इस्थिर ब्यवस्ता होती है एक परंपरा चली आती होती है जो नवीन कृति के आने से कुछ न कुछ परवर्तित हो जाती है स्थान ले लेती हैं नए कृत्य पुराणी कृतियों को अपनी जगा से ठेल कर अपने लिए जगा बनाती है सामी वायशामय के निधान में कृतिका महत्वपड़ याता है किसी इक गढ़ जाता है आतीद को वर्तमान से उसी तरह प्रयवर्तित होना चाहिए जिस तरह वर्तमान आतीद केंने कतात्व पर है कि जब कोई रचना रही नई कृतिया तो पुराने कृती ya कविता क अबना इसतान बना लेटी है तो उनमें जो समानता है जो उसमें असमानता है उसका जब हम अध्यान करते हैं तो इससे क्या होता है जो नई कृति है या तो उसका महत्र पढ़ जाता है या उसका महत्र घड़ जाता है वैसे जो पुरानी कृति है नई कृति से जब हम उसकी तुलना करते हैं तो पुरानी क तो अतीद को वरतमान से उसी तरह प्रवाइथ होना जाई जिस तरह वरतमान कि वर्तमान अतीद कार हिंका ध्यान करता है को नहीं नहींको जीवास्म वाहसील ला फुरें तो पूरानी द्थान का जेसर coordin कर्रिभ थे वर्तमान के जो हम अध्यान कर रहे हैं वह हमारी पुराने जो तीरी है पुराने जो सिधात है उसको बदल दे रहा है वैसे जो सिंदुगाटी सब्वेता है सिंदुगाटी सब्वेता का जब हम अध्यान करते हैं उसके माध्यम से हमको पता चलता है कि वह एक नगरी सब्वे तब हमको हमारे इतिहास को बदलना पड़ता है तो यह चीज़ है अठवा उल्लेखनी है कि कभी को अतीत या परंपरा का ज्ञान तो होना चाहिए कि इसके स्वयम के मौलिक्ता ही नश्ट हो जाए करणा स्वयम का मौलिक्ता मर जाती है और वह बात करते हैं और उनकी समर्दना विखक न्तिध्न प्रतिपा पूरी तरह से स्माप हों जाती है इसे कहते हैं अंधानुकरण, आक मुंदर कभी के लिए अतीत की चेतना का विक्सित करते रहना ज़ूरी है और उसे आजिवन विक्सित करते रहना भी चाहिए कभी के लिए ज़ूरी है लेकिन उसका अंधानुकरण नहीं करना चाहिए बलकि इतिहास बोध और परमपरा बोध के आधार पर परमपरा को आत्म साथ करना चाहिए और इस चेतना को हमेशा विक्सित करते रहना चाहिए कलाकार की प्रगती सदत आत्म बलिदान में है व्यक्तित्त के सदत आत्म समरपड में है मतलब कईव को क्या करना चाहिए अपनी प्राचीन जो परंपराएं परंपराओं को पर्याप्त महत प्रदान करना चाहिए और अपने व्यक्तित्त को उसमें तिरोहित कर देना चाहिए सेक्रिपाइस कर देना चाहिए और व्यक्तित्त के सदत आत्मसमरपण में हैं व्यक्ति व्यक्तित को पूरी तरह से प्रम्परा को समर्पित कर देना चाहिए तब ही वह किसी महान कृति की स्रीजन कर सकता है और इस इस्तिति को बहुते हैं निर्वयक्ति करना मतले अपने व्यक्तित को पूरी तरह से तिरोहित कर देना अपने व्यक्तित को पूरी तरह से मिला देन समाप्त कर देना समर्पित कर देना तो इस तरह हमने देखा कि परमपरा और वयक्तिक प्रतिभा अत्मा वयक्तिक प्रग्या में आपस में क्या संबन्द है और इसका नोट्स इसका पीडिये आपको लिंग में मिल जाएगा और मेरा टेलिग्रम चैनल भी उसे भी आप कर सकते हैं और यदि आज का या मेरे एपिसोड आपको अच्छा लगा हुगा आप इसे समझ पाए होंगे तब कमेंट बाक्स में कमेंट लिक का जरू बताएं साथ यदि अभी तक आपने मेरे यूटुब चैनल को अपने सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्